नमस्कार, मैं हूं प्रियंका शर्मा, दुनियादारी में आपका स्वागत है। एक ऐसे सूरवीर योद्धा जिनके साहस और पराक्रम के किस्से भारतीय इतिहास के पन्नों पर स्वर्णिम अक्षरों में लिखे गए हैं, जिन्होंने अपने अद्भुत साहस से दुश्मनों को धूल चटाई है। हम बात कर रहे हैं दिल्ली की राजगद्दी पर बैठने वाले हिंदू शासक और भारत के महान वीर योद्धाओं में शामिल पृथ्वीराज चौहान की। भारत के महान शासक पृथ्वीराज चौहान का जन्म ग्यारह सौ उनचास ईस्वी में अजमेर के महाराज सोमेश्वर और कपूरी देवी के घर हुआ था। पृथ्वीराज का जन्म उनके माता पिता के विवाह के बारह वर्षों के पश्चात हुआ था। राजघराने में पैदा होने की वजह से शुरू से ही पृथ्वीराज चौहान का पालन पोषण काफ़ी सुख सुविधाओं से परिपूर्ण अर्थात वैभवपूर्ण वातावरण में हुआ था। पृथ्वीराज चौहान बचपन से ही बेहद साहसी, वीर बहादुर, पराक्रमी और युद्ध कला में निपुण थे। शुरुआत से ही पृथ्वीराज चौहान ने शब्दभेदी बाण चलाने की अद्भुत कला सीख ली थी, जिसमें वे बिना देखे आवाज़ के आधार पर बाण चला सकते थे। तेरह साल की उम्र में उन्होंने गुजरात के पराक्रमी शासक भीमदेव को हरा दिया था। दरअसल उनकी मां कपूरवा देवी अपने पिता अनंगपाल की इकलौती बेटी थी, इसलिए उनके पिता ने अपने दामाद और अजमेर के शासक सोमेश्वर चौहान से पृथ्वीराज चौहान की प्रतिभा को भांपते हुए अपने साम्राज्य का उत्तराधिकारी बनाने की इच्छा प्रकट की थी, जिसके तहत साल ग्यारह सौ छियासठ में उनके नाना अनंगपाल की मौत के बाद पृथ्वीराज चौहान दिल्ली के राज सिंहासन पर बैठे और कुशलतापूर्वक उन्होंने दिल्ली की सत्ता संभाली। पृथ्वीराज चौहान जब महज ग्यारह साल के थे तभी उनके पिता सोमेश्वर की एक युद्ध में मौत हो गई, जिसके बाद वे अजमेर के उत्तराधिकारी बने और एक आदर्श शासक की तरह अपनी प्रजा की सभी उम्मीदों पर खरे उतरे। पृथ्वीराज चौहान छह भाषाओं में निपुण थे, जैसे संस्कृत, प्राकृत, मागधी, पैशाची, शौरसेनी और अपभ्रंश भाषा। इसके अलावा उन्हें मीमांसा, वेदांत, गणित, पुराण, इतिहास, सैन्य विज्ञान और चिकित्सा शास्त्र का भी ज्ञान था। बचपन में चंदबरदाई पृथ्वीराज चौहान के सबसे अच्छे दोस्त थे, जो एक भाई की तरह उनका ख्याल रखते थे। चंदबरदाई तोमर वंश के शासक अनंगपाल की बेटी के पुत्र थे, जिन्होंने बाद में पृथ्वीराज चौहान के सहयोग से पिथौरागढ़ का निर्माण किया। पृथ्वीराज चौहान की तेरह पत्नियां थीं। पृथ्वीराज की तेरह रानियों में से संयोगिता अति रूपवती थी। संयोगिता को तिलोत्तमा, कांतिमती, संयुक्ता इत्यादि नामों से भी जाना जाता है। संयोगिता महाराज जयचंद की पुत्री थी। संयोगिता को पृथ्वीराज चौहान ने स्वयंवर से ही उठा लिया और गंधर्व विवाह किया और यही कहानी अपने आप में एक मिसाल बन गई। पृथ्वीराज चौहान मानसिक और शारीरिक रूप से जितने बलवान थे, उतने ही बलवान उनकी सेना भी थी। इतिहासकारों के अनुसार पृथ्वीराज की सेना में तीन सौ हाथी तथा तीन लाख सैनिक थे, जिसमें बड़ी संख्या में घुड़सवार भी थे। पृथ्वीराज चौहान ने कई निर्माण कार्य भी कराए, जैसे राय पिथौरा का किला, लालकोट का किला, लालकोट उत्खनन। पृथ्वीराज चौहान ने ग्वालियर में बनखंडेश्वर महादेव मंदिर का निर्माण भी कराया था। स्थापना के बाद से ही अब तक यहाँ अखंड ज्योति जल रही है। पृथ्वीराज चौहान व मोहम्मद गौरी के युद्ध का गवाह तरावड़ी किला है। इनका साम्राज्य काफ़ी तीव्र गति से बढ़ रहा था, तभी एक मुस्लिम शासक मोहम्मद गौरी की नज़र दिल्ली पर पड़ी।
दिल्ली पर मोहम्मद गौरी ने कई बार आक्रमण किए थे। पहला युद्ध मुस्लिम शासक सुल्तान मोहम्मद शहाबुद्दीन गौरी और पृथ्वीराज के बीच ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ, जिसमें गौरी की हार हुई। पृथ्वीराज चौहान ने सत्रह बार मोहम्मद गौरी को युद्ध में परास्त किया और दरियादिली दिखाते हुए हर बार माफ़ भी किया और छोड़ दिया। मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज को हराने के लिए उनके द्वारा पूजित गौ माता का सहारा लिया, क्योंकि पृथ्वीराज चौहान गौओं की पूजा करते थे। युद्ध के मैदान में गौ माता के झुंड को देखकर पृथ्वीराज चौहान ने अपने हथियार रख दिए और अट्ठारहवीं बार मोहम्मद गौरी ने जयचंद की मदद से पृथ्वीराज चौहान को युद्ध में मात दी और बंदी बनाकर अपने साथ ले गया। पृथ्वीराज चौहान और चंद बरदाई दोनों ही बंदी बना लिए गए और सजा के तौर पर पृथ्वीराज की आंखें गर्म सलाखों से फोड़ दी गईं। मोहम्मद गौरी ने चंदबरदाई के द्वारा पृथ्वीराज चौहान की आखिरी इच्छा पूछने को कहा, क्योंकि चंदबरदाई पृथ्वीराज चौहान के करीब थे। पृथ्वीराज चौहान में शब्दभेदी बाण छोड़ने के गुण भरे पड़े थे। ये जानकारी मोहम्मद गौरी तक पहुंचाई गई, जिसके बाद उन्होंने कला प्रदर्शन के लिए मंजूरी भी दे दी। जहां पर पृथ्वीराज चौहान अपनी कला का प्रदर्शन करने वाले थे, वहीं पर मोहम्मद गौरी भी मौजूद था। गौरी को मारने की योजना चंदबरदाई के साथ मिलकर पृथ्वीराज चौहान ने पहले ही बना ली थी। जैसे ही महफिल शुरू होने वाली थी, चंदबरदाई ने काव्यात्मक भाषा में एक पंक्ति कही, चार वांस चौबीस गज अंगुल अष्ट प्रमाण ता ऊपर सुल्तान है मत चूके चौहान। ये दोहा चंदबरदाई ने पृथ्वीराज चौहान को संकेत देने के लिए कहा था। जैसे ही इस दोहे को सुनकर मोहम्मद गौरी ने शाबाश बोला, वैसे ही अपनी दोनों आंखों से अंधे हो चुके पृथ्वीराज चौहान ने गौरी को अपने शब्द भेदी बाण के द्वारा मार डाला। वहीं दुखद ये हुआ कि जैसे ही मोहम्मद गौरी मारा गया, उसके बाद ही पृथ्वीराज चौहान और चंदबरदाई ने अपनी दुर्गति से बचने की खातिर एक दूसरे की हत्या कर दी। इस तरह पृथ्वीराज ने अपने अपमान का बदला लिया। महाराज की मृत्यु की सूचना मिलते ही महारानी संयोगिता और अन्य राजपूत महिलाओं ने अफगान आक्रमणकारियों के सामने आत्मसमर्पण करने की बजाय अपना जीवन समाप्त कर लिया। अगर आपको हमारी यह जानकारी अच्छी लगी हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य।